हेलो स्टूडेंट, जय हिंद। कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं सभी बहुत ही बढ़िया होंगे। सो गाइज, अभी हम लोग आज की रेट के जितने भी इंपॉर्टेंट current affairs है उसको डिस्कस करने वाले हैं। And before starting this lecture मुझे आपको कुछ इन्फॉर्मेशन देनी है, और इन्फॉर्मेशन ये है कि गाइज अभी जो आप current affairs सुनेंगे वो एक शॉर्ट में मैंने न्यूज आपको बताई है, जो आज की डेट की जितनी भी इंपॉर्टेंट न्यूज है, जो आप एज अ सिविल सर्विसेज की आप तैयारी कर रहे हैं तो आपको इस न्यूज के बारे में इंफॉर्मेशन होनी चाहिए, तो वो पूरी चीज मैंने यहाँ पर कवर की हुई है ए टू जेड। बट ये न्यूज कवर करी है, बट examination को क्रैक करने के लिए आपको न्यूज के साथ साथ जो न्यूज से जुड़े जो स्टैटिक पोर्शन जो होते हैं, जनरल स्टडीज के पोर्शन जो होते हैं, वो भी आपको कवर करना बहुत जरूरी है। तो मैंने बताया हुआ है कि उसमें क्या-क्या चीजें आपके लिए इंपॉर्टेंट है, तो वो आप खुद से भी कवर कर सकते हैं, या फिर आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पर हर एक टॉपिक जो है वो मिल जाएगा न्यूज का। जो भी न्यूज मैंने अभी यहाँ पर कवर करी है उसका हर एक डिटेल में टॉपिक मिल जाएगा, तो आप उसको भी गो थ्रू कर सकते हैं, राइट, डिटेल में current affairs को कवर करने के लिए। सो, चलिए फिर ये एक इंफॉर्मेशन शॉर्ट सी आपको देनी थी, और हमारे काफी सारे पेड कोर्सेज भी अवेलेबल हैं, और पेड कोर्सेज से रिलेटेड अगर आपको जानकारी चाहिए तो आप 9713282838 पर व्हाट्सएप करके कोर्सेज की जानकारी हासिल कर सकते हैं। और नीचे डिस्क्रिप्शन पर आप देखेंगे तो आपको एक Telegram का चैनल भी मिल जाएगा। सो लेक्चर्स की पीडीएफ जो है वो Telegram के चैनल पर हम प्रोवाइड करा देते हैं। सो आप ये लेक्चर को जो है वो कवर करिए और नीचे कमेंट बॉक्स पर अपना फीडबैक भी जरूर दीजिएगा कि आपको कैसा लगा है। गाइस, सबसे पहली न्यूज में बात हो रही है गिटहब के बारे में। तो गिटहब क्या होता है इसकी एक आपको अच्छी जानकारी होनी चाहिए। ये एक दुनिया का सबसे बड़ा open source developer community platform है। यहाँ यानी कि जितने भी सॉफ्टवेयर डेवलपर्स हैं, एप्लीकेशन डेवलपर्स हैं, ये यहाँ पर अपनी कोडिंग डाल देते हैं, जिस कोडिंग का इस्तेमाल कोई भी करके अपना सॉफ्टवेयर खुद का जो है वो बना सकता है, यानी कि उनके इनो, इनोवेशन के आधार पर। यानी कि एक कोई सॉफ्टवेयर डेवलपर है, वो सबसे पहले उसका काम क्या होता है, वो सॉफ्टवेयर को बनाना, बिल्कुल शुरुआती सॉफ्टवेयर को बनाना उसका काम होता है। और एक बार जैसे ही उसने उसको बना दिया तो उसके पास जो कोडिंग रहती है वो उसकी पर्सनल कोडिंग रहती है। ऑब्वियस सी बात है, वो चाहे तो किसी को दे सकते हैं फ्री में या पैसों में, है ना। तो गिटहब में फ्री में जो है वो डेवलपर्स को काफी सारी कोडिंग मिल जाती है, जिस कोडिंग का इस्तेमाल करके डेवलपर जो है वो वेरियस तरह के सॉफ्टवेयर जो है वो अपने खुद के जो है वो बनाकर पब्लिश कर सकते हैं। तो हुआ यह है, एक बहुत ही घटिया सी न्यूज आई है, बुली बाई करके एक एप्लीकेशन है। इस एप्लीके ये एप्लीकेशन की जो कोडिंग है वो गिट हब पर थी, हालांकि अभी उसको हटा दिया गया है, राइट, कंप्लेन के बाद। और ये बुली बाई एप्लीकेशन के माध्यम से बताया गया है कि काफी सारी जो मुस्लिम महिलाएं हैं उनको टारगेट किया गया, उनको हरास किया गया, सोशल मीडिया से उनकी फोटो अपलोड कर दी गई इस एप्लीकेशन में और बोली लगाई गई। यानी कि कितनी घटिया बात है, सुनने में कितनी गंदी लग रही है कि महिलाओं पर बोली लगाई जा रही है और लोग इसको एंजॉय कर रहे हैं। तो एंजॉय करने वाले भी घटिया लोग हैं और बनाने वाला तो उसको तो ऐसी सजा होनी चाहिए कि मतलब मतलब लोगों के यहाँ पे लगता है ऐसा कि माँ बहन नहीं है क्या यार आपके घर में, आप इस प्रकार की हरकत कर रहे हो। कितनी शर्म वाली बात है ये कि कितनी घटिया टाइप की सोच है, जिसने इसको बनाई उसकी तो सोच घटिया है, जो यूज कर रहे हैं वो भी घटिया लोग हैं। चलो एनीवेज, तो ये एक आपको बुली बाई ऐप के बारे में पता होना चाहिए और गिटहब जो प्लेटफॉर्म है उसके बारे में एक आपको जानकारी होनी चाहिए और थोड़ा सा आपको आइडिया होना चाहिए कि इंडिया के अंदर किस प्रकार के केसेस चल रहे हैं महिलाओं के अगेंस्ट, क्योंकि महिलाओं से रिलेटेड जो मुद्दा है वो काफी इंपॉर्टेंट है, आपके मेंस में भी आ सकता है। और बाकी हमारी, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर कौन से कौन से फंडामेंटल राइट्स हैं जो महिलाओं के प्रोटेक्शन के लिए बात करते हैं, कौन सी कौन सी फंडामेंटल ड्यूटीज हैं, आईपीसी के अंदर मतलब क्या प्रावधान हम लोग को देखने को मिलते हैं महिलाओं के प्रोटेक्शन के लिए, जैसे इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट 2000 के अंदर भी हम लोग को प्रावधान देखने को मिल रहा है। महिलाओं का अश्लील प्रतिनिधित्व निषेध अधिनियम भी है, राइट, इससे रिलेटेड महिलाओं को प्रोटेक्ट करने से रिलेटेड एक पॉस्को एक्ट हम लोग को देखने को मिलता है, protection of children from sexual offence act, ये भी इस पर फोकस करता है, राइट। फिर एक शी बॉक्स इनिशिएटिव के बारे में आपको पता होना चाहिए कि शी बॉक्स इनिशिएटिव है क्या, right, sexual harassment electronic box जिसको कहते हैं शी बॉक्स इनिशिएटिव, कि वर्क प्लेस में जो महिला होती है, राइट, तो वो अगर किसी प्रकार की सेक्सुअल हरासमेंट फेस कर रही होती है तो शी बॉक्स के माध्यम से, यानी कि एक वेबसाइट, एक पोर्टल है, इसके माध्यम से वो कंप्लेन कर सकती हैं, राइट। तो इन सब चीजों के बारे में आपको अच्छा आइडिया होना चाहिए, राइट, क्योंकि महिलाओं के अगेंस्ट क्राइम के केसेस इंडिया में बढ़ रहे हैं। तो जब आप मेंस का आंसर लिखें तो ये सब पॉइंट्स आपको सपोर्ट करना है। और अभी न्यूज में गिटहब और बुली बाई क्यों आया था उसके बारे में एक आपको जनरल सा आइडिया होना चाहिए। बाकी रियो वायरस क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि रियो वायरस किनको अफेक्ट करता है, तो आपको ध्यान में रखना है जंगली केकड़े, जंगली केकड़े का ये वायरस है रियो वायरस, जंगली केकड़ों की मौत का कारण अब ये रियो वायरस जो है वो बन गया है। तो ये बेसिक सी चीज है जिसके बारे में आपको ध्यान में रखना है। इसको स्लीपिंग डिजीज भी कहा जाता है। अब कंज्यूमर प्रोटेक्शन रूल्स 2021 सामने लाया गया। सेंट्रल गवर्नमेंट ने कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट 2019 के तहत कुछ नए रूल्स जो है वो लेकर आई है, जिसमें बताया जा रहा है कि अब से कंज्यूमर को प्रोटेक्ट करने से रिलेटेड 50 लाख रुपए तक के मामले को डील करेगी डिस्ट्रिक्ट कमीशन, राइट, और 50 लाख से 2 करोड़ तक के मामले को डील करेगी स्टेट कमीशन, और 2 करोड़ से ऊपर के मामले को नेशनल कमीशन डील करेगी। तो आपको ये कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट के बारे में एक अच्छी जानकारी होनी चाहिए। 2019 का जो कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट है उसके बारे में एक अच्छी आपको जानकारी होनी चाहिए। ई दाखिल पोर्टल क्या है इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। फिर मुल्ला पेरियार डैम का एक मुद्दा फिर से जो है वो सामने आया। ये टॉपिक लगातार बार बार न्यूज में हम लोग को देखने को मिल रहा है। एक एप्लीकेशन फाइल हुई ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में, जिसमें डिमांड की जा रही है कि honourable supreme court government of Tamil Nadu को डायरेक्शन दे कि गवर्नमेंट ऑफ तमिलनाडु जो है वो नए डैम्स कंस्ट्रक्ट करें, क्योंकि हो ये रहा है कि मुल्ला पेरियार डैम जो है वो काफी रिस्की बनता जा रहा है। ऐसा केरला ने भी जो है वो कई बार डिमांड उठाई और काफी सारे जो एनवायरमेंटलिस्ट है, एक्टिविस्ट है, ये भी डिमांड उठा रहे हैं, क्योंकि इसकी स्टोरेज कैपेसिटी अगर इसको बढ़ा देंगे तो ये डैम के फटने के भी चांसेस हो सकते हैं, या फिर अगर ये डैम ओवर लीक होगा, राइट, ऊपर से अगर लीक होने लगेगा तो बहुत फ्लड आ सकती है, और जिसके कारण से डैम के आसपास रहने वाले लाखों की संख्या में जो लोग हैं, आबादी जो है, प्लांट्स जो हैं, जीव जंतु जो है उनको काफी नुकसान हो सकता है। तो मुल्ला पेरियार डैम जो है उसके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए बहुत अच्छी। और इसके बारे में एक इंटरेस्टिंग सा फैक्ट मैं आपको बताता हूँ। ये जो डैम है गाइस ये कहाँ पर लोकेटेड है पता है आपको? केरला में ये डैम लोकेटेड है, बट इस डैम को तमिलनाडु चलाता है, राइट। तमिलनाडु ने केरला से इस डैम को 999 ईयर्स की लीज में जो है वो लिया था। तो इसके बारे में आपको थोड़ा सा आइडिया होना चाहिए, काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। और इस डैम से रिलेटेड एक इंटरेस्टिंग सी चीज मैं आपको बताता हूँ कि नदी का जो पानी है ये अरेबियन सी की तरफ फ्लो हो रहा था और इस डैम को कंस्ट्रक्ट करके उस पानी के फ्लो को चेंज करके बे ऑफ बंगाल की तरफ जो है वो मूव कर दिया गया, राइट। तो ये चीज आपको थोड़ी सी ध्यान में रखनी है, थोड़ा सा आइडिया होना चाहिए इसके बारे में भी। तो ये काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है मुल्ला पेरियार डैम, कई बार जो है वो टॉपिक न्यूज में आ चुका है। ऐसे ही डैम सेफ्टी को लेकर कानून भी कई बार जो है वो न्यूज में आ चुका है। डैम सेफ्टी बिल 2019 की अगर हम बात करें, फिर डैम सेफ्टी बिल 2021 भी हम लोग को देखने को मिल चुका है, राइट। तो इस प्रकार के जो कानून है ये कई बार जो है वो न्यूज में आ चुके हैं, तो इस पर आपको एक बहुत अच्छे से जो है वो जानकारी होनी चाहिए। Dam safety bill 2019, dam safety act 2021, तो इनके बारे में एक अच्छी जानकारी होनी चाहिए कि ये कानून किसकी बात करते हैं। एक्चुअली हुआ ये क्या, हुआ ये है कि एक मुद्दा उठा है, मुद्दे में ये चीज बताई जा रही है कि केंद्र सरकार ने फेडरलिज्म के प्रिंसिपल का उल्लंघन करते हुए, संघवाद के जो प्रिंसिपल्स हैं उनका उल्लंघन करते हुए, इसके सिद्धांतों का उल्लंघन करते हुए क्या किया है कि डैम्स को अपने कंट्रोल में ले लिया। हालांकि डैम्स एक ऐसा सब्जेक्ट है जो कि स्टेट गवर्नमेंट का है, राइट, कि स्टेट गवर्नमेंट जो है वो उनके पास पावर है डैम्स को मेंटेन करने की, बट इस कानून को लाकर, डैम सेफ्टी एक्ट को लाकर, इस कानून को लाकर केंद्र सरकार ने क्या किया, डैम्स को मेंटेन करने की पूरी शक्ति अपने कंट्रोल में जो है वो ले ली। तो ये एक चीज है, इस पर जो है वो काफी ज्यादा सवाल जो है वो उठाए जा रहे हैं। बाकी इस बिल से जुड़ी हर एक चीज आपको पता होनी चाहिए, काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, लगातार बार बार न्यूज में जो है वो आ चुका है, राइट। फिर एक नीट 3.0 हम लोग को देखने को मिल रहा है, इसका फुल फॉर्म है national educational alliance for technology, NEET 3.0। तो यूनियन एजुकेशन मिनिस्टर ने इस चीज को लॉन्च किया है। अब मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन जो है वो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप मॉडल के आधार पर काफी सारी एजुकेशनल टेक्नोलॉजी कंपनी जो इंडिया के अंदर है तो उनके साथ मिलकर जो है वो एजुकेशन सेक्टर को बूस्ट करने के लिए एक बेहतरीन टेक्नोलॉजिकल सोल्यूशन जो है वो लेकर आएगी, best developed technological solution education sector में लेकर आएगी, जिससे बच्चे और बेटर तरीके से जो है वो सीख सकें, स्किल्स जो है वो डेवलप कर सकें। जैसे कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इसमें उपयोग किया जाएगा लर्निंग एक्सपीरियंस को और एनहेंस करने के लिए, बढ़ाने के लिए स्टूडेंट्स के बीच में। तो ये पॉइंट बस आपको थोड़ा सा पता होना चाहिए नीट 3.0 के बारे में। बाकी मैक मल्टी एजेंसी सेंटर की बात करें तो आपको सिंपल सा ये ध्यान में रखना है कि मैक जो है ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिस प्लेटफॉर्म के जरिए आपस में स्टेट्स के बीच में इंफॉर्मेशन शेयर होती है। कौन सी इंफॉर्मेशन? इंटेलिजेंस से रिलेटेड इंफॉर्मेशन शेयर होती है, खुफिया जानकारी जो है वो साझा की जाती है इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से। और मैक जो है गाइस ये एक कॉमन काउंटर टेररिज्म ग्रिड है जो कि आईबी इंटेलिजेंस ब्यूरो के अंडर आती है और ये कब से ऑपरेट हो रही है तो कारगिल युद्ध के बाद से 2001 से इसको ऑपरेट किया जा रहा है। 28 से भी ज्यादा हमारी कंट्री की जो खुफिया एजेंसीज हैं वो इसका हिस्सा है, जैसे कि रॉ इसका हिस्सा है, हमारी आर्म्ड फोर्सेज इसका हिस्सा है, स्टेट पुलिस इसका हिस्सा है, राइट, इस मैक प्लेटफॉर्म का। हालांकि हम लोग एक और प्लेटफॉर्म का यूज करते हैं, नेट ग्रिड। नेट ग्रिड का उपयोग जो है वो किया जाता है वेरियस इंफॉर्मेशन को शेयर करने के लिए, राइट।
इंटेलिजेंस एजेंसीज के बीच में इंफॉर्मेशन को शेयर करने के लिए। तो ये चीज थी एक मैक से रिलेटेड। बाकी आपको बता दें एयरटेल पेमेंट बैंक जो है वो अब शेड्यूल्ड बैंक बन चुकी है। तो आपको ये एक, एक तो न्यूज आई है कि Airtel payment bank schedule bank बन गई है। आरबीआई ने एयरटेल पेमेंट बैंक लिमिटेड को जो है वो reserve bank of India act 1934 के सेकंड शेड्यूल के अंदर शामिल कर लिया है। तो आपको पता होना चाहिए कि ये शेड्यूल बैंक्स क्या होती हैं, पेमेंट बैंक्स क्या होती हैं, कमर्शियल बैंक्स क्या होती हैं, इनके बीच में प्रॉपर आपको डिफरेंसेस जो है वो पता होनी चाहिए काफी डिटेल में, राइट। तो ये चीज है, तो ये एक न्यूज हम लोग को देखने को मिली थी, राइट। और इसी के साथ ही आज का जो लेक्चर है ये वाला फिनिश होता है, राइट। और मैं उम्मीद करता हूं कि पूरी न्यूज आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। और बाकी मैंने आपको बताया हुआ है कि इन पूरे टॉपिक्स को पर काफी डिटेल में जो है वो हमने कवर करवाया हुआ है, इन पूरे टॉपिक्स को, राइट। हर एक टॉपिक को काफी डिटेल में कवर करवाया गया है, राइट। तो उसको जो है आप जरूर फॉलो करें, रेगुलर बेसिस पर फॉलो करें, बैच को ज्वाइन करें, इससे आपको काफी बेनिफिट मिलेगा, काफी फायदा मिलेगा, राइट। तो चलिए फिर अब मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए bye bye, take care, have a great day ahead, जय हिंद।